देश में जब से कोरोना का कहर बर्सा है तब से ही इस्तितीख खराब हो गई है हालाग पिछले साल के मुकाबले इस साल काफी गंभीर हो गए है वही जानकारे के लिए बता दे कि कोरोना कार में लोगों के मसीहा बन कर आए अभी नेटा सोनू सूध ने लाखों लोगों की मदद की है और अभी भी मदद का सिलसिला जारी है देश भर में लगे लॉक्टाउन के दोरान बॉलिवूड एक्टर सोनू सूध ने जो प्रवासी मजदूरों वा अन्निश शहरों में फसे लोगों की जिस तरह से उनके घड तक पहुचाने में मदद की है वह काबिले तारिफ थी सोनू की इस मदद की हर किसी ने सराहना की उन्होंने अपने इस काम के बाद सोनू रील लाइफ से रील लाइफ हीरो बन गए और कई लोगों ने तो एक्टर की फोटो अपने मंदिर में लगा ली है और उनकी पूजा करने लगे हैं आए दिन सोनू किसी ना किसी वज़ा से खबरों में आ ही जाते हैं एक बार फिर सोनू अपने वीडियो कॉल की वज़ा से सुर्खियों में हैं गवालेर की एक लड़की ने एक वीडियो जारी कर अपने पापा के लिए मदद की गुहा लगाए थी जिसकी सहायता के लिए एक्टर्स सामने आये हैं कर दोगाए दे वीटियो अपना हुगा भाइस के ख़ा मुआ को अब ही अब इंसर आये थे अ हॉस्पिटल में बाकी सर मैंने मामा जी को कॉल किया था क्योंकि वह वह एटेंडर है बट मेरी सर उनसे बात नहीं हुई क्योंकि वह कॉल पिक नहीं कर रहे हैं तो दियम सर नहीं करके दिये किस आफ जांब भी? सर अभी एकचली सर अब सर कल उनों ही इस सर एक पर इंफरमेशन अभी एक सिंगल इंजेक्शन हाँ मैंने अभी ही वडा ही अउट ही नमगवाये पीशित नापाच है वहां से ब्यापने इन दौर बेचने पड़ेंगे दौर से बाइट के की इचे पारब पास्षिक बती है । सर अबागाने के लिए सब्गाल रपिए क्योंकि मेरे मामा जी हैं वो सार हैद्राबाद में जॉब करते हैं और मेरे भाईया इंजेक्शन के लिए तीन बार उधर जा चुके हैं डैली आज भी अभी वह डैली में है तो सर हम वहां से मगा लिंगे लिकिन सर दिक्कत यह है कि हमें वह मिल ही नहीं रहे हैं मैं मिली नहीं कहीं मिल मिल्ले ही तो मैं मैं बहुती हूशिच छुका दके रहा हुआ है मतला हिए मैं कुछ बौल नहीं सकती नहीं मैं कुछ नहीं सकती आपको का बात मिल रहे हैं तो और किसी और काम आए है मेरा नाम रेनू है और मेरे पापा का नाम राजकुमार सर्मा है वो इधर अपोलो होस्पिटल में एडमेट है सर उन्हें एडमेट में लगबग आठ से नौ देन हो चुके हैं और उनकी तीन सरजरी हो चुके हैं जिसमें उनकी एक जो इंफेक्टेड एरिया था लेफ्ट आई उनकी निकाल दी गई और फिर उसके बाद उनका जो उपर का जबड़ा था वो भी निकाल दिया गया सर और दोक्टर्स का कहना है जो उनको इंजेक्शन लगने पहले उन्हें पोविड वाता बाद में ब्लैक फंगस हुआ था इसकी वएसे उनका ऐसा कंडिशन हो गई और डॉक्टर्स का कहना है कि जब तक इंजेक्शन नहीं मिलेंगे तब तक दिक्कत हो जाएगी और फिर उसके मैं एक अपते से लगई हूँ, sir. मैंने 800 से 900 नंबर डाइल कर लिये. लेकिन मुझे कुछ नहीं मिला, sir. या फिर तो फ्रॉड लोग मिलते हैं, या फिर मैं आपसे क्या को, sir? कहीं से हमल नहीं मिली. तो मैं आपसे माननिय खाण सिभराज सिंगh जी से जो हमारे मामा जी भी है, माननी है सिंधिया जी से और माननी है हमारे प्रदुमन सिंग तोमर जी से मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि प्लीज मेरे पापा की मदद कीजिए उन्हें दिन में कम से कम पांच से छे इंग जेक्शन लगने हैं और अबेलबल नहीं है सिर आपको भी पता है कितना सौटेज है और हमारे लिए तो कितना मुस्केल है सिर प्लीज सर मैं आपसे बिंती करती हूँ कि पापा को हेल्प करो स अब भी पापा को कंडिशन बेटर हो पाएगा वरना हो और कंडिशन खराब हो जाएगा प्लीज सर प्लीज मदद कीजिए ब्यो रिपोर्ट वाइस ओफ राइट्स